नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त योगेश कुमार सोनी। NATIONAL KHABAR में आपका स्वागत है। आज मैं हूं Dr nicky dabas के पास, जो अभी दिल्ली नगर निगम के चुनाव में चुनाव लड़ रही हैं। अ, मैम, हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
Thank you Yogesh ji.
अ, सबसे पहले मैं पूछूंगा कि जिस क्षेत्र से आप हैं, स्वास्थ्य के क्षेत्र से, राजनीति में आपकी एंट्री किस आधार पे हुई?
सर देखिए, लोगों को स्वस्थ तभी रखा जा सकता है जब उनकी आधारभूत मूल आवश्यकताएं जहां वो रहते हैं, जिस समाज में वो रहते हैं, यदि वह स्वच्छ हो। और आपको पता है कि नगर निगम का कार्य ही समाज में स्वच्छता को मेंटेन रखना है, तो मैंने सोचा कि थोड़े सा स्वास्थ्य के साथ साथ स्वच्छता का भी ध्यान रखा जाए और लोगों को इसके प्रति जागरूक किया जाए।
जी
और अगर एक आधिकारिक तौर पर मैं नगर निगम के चुनाव जीतती हूँ तो निसंदेह मेरा जो दायित्व है वो समाज को स्वच्छता प्रदान करना है और स्वास्थ्य को मद्देनज़र रखते हुए लोगों का जीवन स्तर अच्छा करना है।
मैम, जिस तरीके से आपका, अ, इतिहास दिल्ली का है और मैं देख रहा था कि आप जिस पार्टी से चुनाव लड़ रही हैं वो एक महाराष्ट्र बेस्ड पार्टी है और उसमें आप ये लड़ रही थी, तो क्या आपको लगा कि किसी अन्य पार्टी से लड़ना चाहिए, निर्दलीय, या आपने इस पार्टी को क्यों चुना?
सर देखिए, निगम के चुनाव में किसी व्यक्ति विशेष का चेहरा मायने रखता है, जिसने उस पर्टिकुलर समाज में अपना वक्त बिताया हो, सामाजिक कार्य किए हों, जो अपने कर्मों से पहचाना जाता हो। तो मुझे नहीं लगता कि पार्टी मायने रखती है, लेकिन हाँ, अगर पार्टी का सपोर्ट होता है और कैंडिडेट भी मजबूत होता है तो जीतने का दावा थोड़ा मजबूत हो जाता है।
जी जी जी। और जैसे कि अब हम देख रहे हैं हाल ही में, अ, जो आम आदमी पार्टी वर्सेस बीजेपी चल रहा है, और हम खासतौर केजरीवाल की बात करें तो केजरीवाल जिन मुद्दों पे चुनाव लड़ रहे हैं, जैसे उन्होंने कूड़े की बात करी, लैंड की बात करी, जो ऑलरेडी, अ, दिल्ली के भारी उन इलाकों में है जहां होनी चाहिए, उसके बावजूद भी वो लगातार उन्हीं चीज़ों पे राजनीति कर रहे हैं, तो क्या जिन मुद्दों से पे वो बात अन्य मुद्दों पर भी कर रहे हैं, क्या वो जनता से सरोकार रखती हैं?
सर देखिए, मैं केजरीवाल की सरकार को बैनर ब्रोशर की सरकार बोलती हूँ। वो प्रचार ज़्यादा करते हैं, काम कुछ नहीं करते। आप 2014 से ही देख रहे हो, इस सरकार ने दिल्ली का जो बेड़ा गर्क किया है वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। इससे भ्रष्ट पार्टी मेरे ख्याल से दिल्ली में नहीं आई। और रही बात हमारे क्या नाम है, कमल का फूल रखने वाली बीजेपी, जिनकी कैंडिडेट पूनम डबास पहले भी इस वार्ड से निगम पार्षद रही हैं, उन्होंने पाँच साल, आज तक मैंने उनका चेहरा नहीं देखा है। मुझे नहीं पता कि पूनम डबास दिखती कैसी हैं। तो जब हम जैसे लोग भी नहीं जानते तो आम जनता को तो वो दिखाई दी ही नहीं है। तो सिर्फ पार्षद का चुनाव जीत के सिर्फ एक टाइटल ले लेना कि वो पार्षद हैं और काम ना करना, ये हमारे समाज के साथ, मेरे गांव के साथ बहुत बड़ा धोखा है।
जैसे आपने बताया कि, अ, काम नहीं करती हैं, और आपके क्षेत्र में क्या ऐसी मुख्य समस्याएं हैं जिन पे अगर जीतने के बाद आती हैं तो आप काम करेंगी?
सर, ना तो मेरे गांव में नालियां पक्की हैं, ना गलियों का भराव हो रखा है, और जो गलियां बहुत पहले बनी थी साहब सिंह वर्मा जी के टाइम पे, वो दोबारा रिपेयर भी नहीं हुई हैं। तो मेरे गांव की हालत अगर आप देखोगे तो बहुत ही ख़राब हालत है, और जिन गलियों में मेरा बचपन बीता है वो आज तक कच्ची पड़ी हैं। तो मेरा दायित्व तो ये है कि मेरे गाँव के लिए मैं काम करूँ। और सर मेरा, मैं कोई खरीद कर टिकट नहीं लाई हूँ। जो कोई भी बड़ी पार्टी है जो टिकटें बेच रहे हैं वो मेरे ख्याल से समाज के उद्धार के लिए नहीं आ रहे हैं, वो अपने निजी विकास के लिए आ रहे हैं। लेकिन मेरा दायित्व है मेरे समाज के प्रति काम करना, और मैं अपने उन गांव के लोगों के लिए काम करना चाहती हूँ जिन्होंने एक बहुत बुरा वक्त देखा है। और आज दिल्ली में रहने के बावजूद यहाँ से पूरे भारत की राजनीति तय होती है। एक दिल्ली का गांव होने के बावजूद हमारे गांव में मूलभूत सुविधाएं भी नहीं हैं।
जी।
तो मेरा जो मेन फोकस है वो मेरे गांव का विकास करना है।
आपको क्या लगता है कि जो स्थिति है, जैसे पंद्रह साल बीजेपी को गए और आम आदमी पार्टी एंट्री करने का प्रयास कर रही है, दिल्ली को क्या चाहिए, दिल्ली की जनता को क्या चाहिए? और जो निगम में भ्रष्टाचार की बात होती है, दोनों पार्टी एक दूसरे पे आरोप लगाती हैं, आपको क्या लगता है कि दिल्ली की जनता की क्या डिमांड है, वो चाहती क्या है?
सर दिल्ली की जनता, मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि अभी जो भीड़ चाल है वो भीड़ आउटसाइडर्स की भीड़ है। यहाँ के जो लोकल हैं, जो मूल निवासी हैं, वो ये चाहते हैं कि उनका जीवन स्तर अच्छा हो। जीवन स्तर अच्छा होने का की जो आधारभूत आवश्यकताएं हैं वो उनकी नालियाँ पक्की होनी चाहिए, उनकी गलियाँ साफ़ होनी चाहिए, वो पक्की होनी चाहिए, कूड़ा करकट नहीं होना चाहिए, आसपास पेड़ होने चाहिए, प्रदूषण कम होना चाहिए। इन चीज़ों पर भी अभी हम फोकस नहीं कर पा रहे हैं। शिक्षा का वो बुरा हाल है कि केजरीवाल की ही बात कर लेते हैं, दो साल से स्कूल बंद पड़े और वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर की शिक्षा दे रहे हैं। मेरी समझ में ये नहीं आता कि ये झूठी प्रचार की सरकार कब तक कामयाब होगी। तो हमारे लोगों की जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं अभी तक वो लोग समझ नहीं पा रहे हैं। अगर मेरे गांव की हालत देखें तो एक जोड़ है जिसमें बेतहाशा गंदगी लोग फेंकते हैं, कूड़ा करकट फेंकते हैं। वो लोग मिलके ये नहीं समझ पा रहे हैं कि अपने गलियों के प्रति जिन लोगों को आप चुनाव जिता कर लाते हो, चाहे वो बीजेपी से हैं, कांग्रेस से हैं, आम आदमी पार्टी से हैं, उनको उसके प्रति संज्ञान दें, उनसे अपना काम करवाएं। तो लोगों को भी शिक्षित करना मेरा दायित्व बनता है।
देखिए, आप शिक्षा की बात कर रही हैं और जैसा कि विधानसभा में हम देखते हैं कि आम आदमी पार्टी की सरकार है, तो जो वो फ्री का लॉलीपॉप देते हैं वो जनता भी तो स्वीकार करती है। क्या आपको लगता है कि ऐसे लोगों को आपको कोई संदेश देने की ज़रूरत है जो केवल फ्री के तर्ज पे, फ्री के तर्क पे ही अपना जीवन जीना चाहते हैं? एक गरीब या मध्यम वर्ग आदमी की सोच को मात्र इस तरीके से वो हायर कर लेती है केजरीवाल एंड कंपनी कि फ्री क्या, तो आपको क्या लगता है कि ये सही गलत क्या है, इस बारे में क्या कहना चाहती हैं आप?
सर अगर जड़ से सच बोलूँगी तो शायद बहुत लोगों को बुरा लगेगा। जिनको फ्री की बिजली, फ्री का पानी, फ्री के मकान और रेंट में रिबेट और बहुत कुछ फ्री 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 मिलता है, उनको एक और डायलॉग मैं बोलना नहीं चाहती पब्लिक में, बेतहाशा बच्चे पैदा करने के लिए एक प्लेटफॉर्म रेडी किया जाता है। वो बेतहाशा बच्चे जिनकी शिक्षा भी उन रटी रटाई करिकुलम पे ही होती है, वो भविष्य के लिए सरकार के गुलाम हैं। पूरे समाज में से 80 में से 10 प्रतिशत लोग ही हैं जो अपने अधिकारों, अपने कर्तव्यों को जानते हैं। उन 10 प्रतिशत की वोट की कोई कीमत नहीं है। तो जो 90 प्रतिशत की भीड़ है, उसकी जो वोट बैंक है, उसका सरकार इस्तेमाल करती है। और जैसा कि संविधान में लिख दिया गया है लोकतंत्र, वो लोकतंत्र नहीं आज के मायने में वो भीड़ तंत्र है। तो सरकारों को जब तक ये भीड़ तंत्र का झांसा पब्लिक को मिलता रहेगा, तब तक वो फ्री का लॉलीपॉप देते रहेंगे और वो जो बड़ा भीड़ तंत्र है, उनको फ्री की चीज़ें मिलती रहेंगी, वो बेतहाशा अपनी निजी जीवन में, मैं कहती हूँ, उपभोग करेंगे और उस उपभोग से तो बच्चे ही पैदा होंगे, वो मूर्ख होंगे, नालायक होंगे। तो सबसे पहले तो समाज को शिक्षित करना ज़रूरी है कि उनकी मूलभूत आवश्यकताएं, उनका जीवन स्तर कैसे अच्छा हो, बच्चा एक या दो भी हो लेकिन वो लायक हो, वो अपने लिए अच्छा जीवन चुने, अच्छी दिशा चुने। अभी तक तो हम यही तय नहीं कर पा रहे हैं, भारत आज़ाद होने के बावजूद भी मानसिक गुलाम है। तो मेरा दायित्व तो ये है कि मैं लोगों को समझाऊं कि सबसे पहले अपने निजी जीवन के बारे में सोचें। किसी को भी वोट दें, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता मैं जीतूं या हारूं, लेकिन वोट आप उस व्यक्ति को ज़रूर एक बार सोचें कि आपके समाज, आपके परिवार के लिए वो व्यक्ति क्या विचारधारा रखता है, वो आपके समाज से संबंधित है, आपके निजी जीवन को एक अच्छा स्तर देगा या नहीं, that important.
जी, अब ये बताइए कि आप अपने क्षेत्रवासियों को, दर्शकों को क्या अपनी ओर से संदेश देना चाहती हैं? इतना बड़ा महापर्व है लोकतंत्र का और चुनाव होने वाले हैं, क्या कहना चाहती हैं?
मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगी कि पार्टियां ना देखें, आप अपना वह मूल व्यक्तित्व देखें जो आपके समाज के लिए काम निस्वार्थ करना चाहता है। आप ये ना देखें कि पार्टी कौन सी बड़ी है, पार्टियां तो आती जाती रहती हैं, लेकिन यदि आप अपने क्षेत्र के मूल व्यक्तित्व को आगे लाते हैं, निसंदेह वह आपकी सेवा में है, उसका कोई स्वार्थ आपसे नहीं है।
और वोट के लिए आप अपील करना चाहेंगी? वोट का लोग, कुछ लोग प्रयोग नहीं करते, उस दिन छुट्टियों पर निकल जाते हैं, ऐसे लोगों को क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं बिल्कुल लोगों से अपील करना चाहूँगी कि चाहे नोटा दबाएं, लेकिन अपने वोट के अधिकार का प्रयोग अवश्य करें। ये बहुत ज़रूरी है समाज में एक समय-समय पर होने वाले इलेक्शन के माध्यम से अपनी विचारधारा को समाज के सामने प्रस्तुत करने का। जैसा कि लोगों ने आम आदमी पार्टी में विश्वास दिला दिखाया था पहले, कुछ साल पहले, तो वो भ्रष्टाचार मुक्त समाज दिल्ली में चाहते थे, लेकिन सरकार ने तो कुछ उल्टा ही किया, सिर्फ लोगों के वोट के अधिकार का इस्तेमाल करके। तो अब अगर लोग चाहें तो अपनी सही विचारधारा को सही तरीके से प्रस्तुत करें और भ्रष्टाचारियों को सबक सिखाएं।
जी नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हम अभी Dr. Nicky Dabas के पास आए हैं और सेक्टर बत्तीस से चुनाव लड़ रही हैं, तो यहाँ की जो क्षेत्र में महिलाएं हैं हम उनसे इनके विषय में बात करते हैं। ये जो आपके वार्ड से लड़ रही हैं और जिस पार्टी से लड़ रही हैं, आपको क्या लगता है कि कितना काम यहाँ पर हो सकता है या इनके द्वारा आप इनको अपने प्रतिनिधि के नेता के रूप में चुनती हैं तो कैसा रहेगा?
बहुत बढ़िया रहेगा बेटा।
आपके पुराने कुछ प्रत्याशियों ने काम करा, गांव की कुछ समस्याएं थी?
इसने तो करे से बेचारी बाई सारिया तो करेगी।
हम्म।
करेगी बेटा या।
अच्छा, आपको क्या लगता है अम्मा जी, उम्मीद है काम करेंगी ये?
हाँ।
ना कर लेंगी, करेंगी क्यों ना, बच्चे करेंगी।
करेंगी? जैसे कि आप बता रहे थे पीछे कि ये पढ़ी लिखी प्रत्याशी हैं, क्या लगता है कि और नेताओं की तरह वादा करेंगे, कुछ काम होने की संभावना है?
ना करे करेगी, लग तो सब मेरी निगाह में।
<laughs> अच्छा, लग रही है। आप ये बताइए कि जैसे ये आई हैं और आपके वार्ड में जो समस्याएं हैं, तो ये अगर अभी निगम पार्षद बन जाएंगी या उससे उस, अगर उससे पहले भी कोई काम इनको कह दो तो ये कर देती हैं, करवा देती हैं, कुछ मदद करती हैं लोगों की?
हाँ जी। हाँ जी, बहुत कुछ मदद करती है और हमको बहुत अच्छा रहेगा कि ये हो जाए इसका काम,
और मदद ना कर करे हैं।
अच्छा, आप, आप अपना नाम बताइए जी।
कुछ बन जाए।
जी, मेरा नाम निर्मला है।
हाँ, निर्मला जी, ये निक्की डबास जो आपके पड़ोसी हैं और ये एक चुनाव लड़ रही हैं, तो आपको क्या लगता है कि मतलब ये इनसे आप उम्मीद कर सकते हैं कि काम करेंगी, क्या लगता है?
बिल्कुल उम्मीद करते हैं सर, बहुत अच्छी लड़की है और मतलब काम जो करती है बिल्कुल अच्छा करती हैं, जो ठान लेती है उसको भी करती है, व्यवहार में भी अच्छी है, सब तरह से मतलब अच्छी है हमारे लिए तो अभी तक।
हाँ। हाँ। हम्म। जी। अच्छा,
जैसे अपने घर की साफ सफाई का ध्यान रखती है, हमें यकीन है कि गली का, पड़ोस का, मोहल्ले का सब ध्यान रखेंगी।
वाह, कितनी अच्छी बात है उन्होंने कही कि साफ सफाई का ध्यान रखती हैं, तो ये आपके मोहल्ले की भी साफ सफाई का ध्यान रखेंगी?
और क्या जी, मोहल्ले की बिल्कुल।
अच्छा, क्या लगता है आपको?
नहीं, बिल्कुल पक्का है। अगर अच्छी साफ सुथरी सब, जैसे घर में सफाई रखते हैं वैसे बाहर भी मोहल्ले में, पड़ोस में, बाहर भी आने जाने में किसी चीज़ की दिक्कत नहीं होगी।
आप क्या कहना चाहेंगे इनके बारे में?
मैं इनके बारे में बहुत अच्छा <laughs> वो करना चाहूँगी। वो बहुत अच्छी है, ये गांव के लिए सबके लिए बहुत अच्छे काम करेगी, इसीलिए उस उसी के नाम पे सब लोग ने उसको अच्छे करके वोट देना चाहिए।
ये देखिए, ये महिलाओं की प्रतिक्रिया थी जिन्होंने Dr. Nicky Dabas के बारे में ये कहा। Dr. Nicky Dabas, जिस तरीके से प्रतिक्रिया आपके लिए आ रही हैं, आपको क्या लगता है कि किस और सकारात्मकता बढ़ रही है?
अ, देखिए योगेश जी, मैंने बचपन से ही, मैं तो यहीं की बेटी हूँ और लाडपुर गांव मेरा जन्म स्थान है।
हम्म। हम्म।
सैंतीस साल से मैं अपने पिता को काम करते देख रही थी और उनके सामाजिक कार्यों को देखते हुए मेरे भी खून में है समाज के लिए काम करना।
जी।
मेरे पि-, पिताजी ने प्याऊ बनाना, गलियां पक्की कराना, गलियों का भर्त करवाना, नालियां साफ करवाना पर्सनली खड़े होके कराया है।
आप हारे चाहे जीते, लेकिन इनके साथ आप खड़ी हैं?
मैं हमेशा हूँ, मैं, मैं बेटी हूँ इस गांव के, तो मैं कैसे इसके लिए काम नहीं कर सकती?
जी।
तो ये।
तो मुझे ऐसा लगता है कि Dr. Nicky Dabas जो वादे कर रही हैं, हम एक भरोसा, एक उम्मीद लेते हैं, जिस तरीके से यहाँ महिलाओं ने भी कहा कि यहाँ पर ये काम करेंगी, जीत हार बहुत बात की बात है, लेकिन यहाँ पर ये इनके रू-, इनकी एक जनप्रतिनिधि के रूप में, एक बेटी के रूप में काम करती रहेंगी। धन्यवाद।